सबको जय यीशु की। प्रभु यीशु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नवजीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए, समझने के लिए और उन वचनों के अनुसार जीवन बिताने की कृपा मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज जनवरी की 20 तारीख है, शनिवार है और आज के दिन में दो महान शहीदों की स्मृति मनाई जाती है। संत फेबियानुस जो संत पापा की भूमिका में उन्होंने कलीसिया की अगुवाई की, और संत सेबेस्टियन जो शहीद हुए, इन दोनों शहीदों की आज कलीसिया स्मृति मनाती है, उनके मध्यस्थ पर विश्वास करते प्रार्थना करती है। जिस प्रकार से उन दोनों ने अपने जीवन को प्रभु की सेवा में समर्पित किया, अर्पित किया और कलीसिया के विकास उत्थान में योगदान दिया, उन सभी बातों को मद्देनज़र रखते हुए आज के दिन में इन दोनों, दोनों संतों को याद करते हुए उनकी मध्यस्थता मांगी जाती है। आज के सुसमाचार में हम लोग मुख्य रूप से देखते हैं प्रभु यीशु मसीह की व्यस्तता। प्रभु यीशु मसीह की व्यस्तता के बारे में बड़ा संक्षिप्त में छोटे से सुसमाचार के प्रसंग के माध्यम से बताया गया कि प्रभु यीशु मसीह इतने ज़्यादा व्यस्त हुआ करते थे, उनके पास भोजन करने की भी फुर्सत नहीं रह जाती थी। यहाँ पर लिखा है, ईसा और उनके शिष्य घर लौटे और फिर इतनी भीड़ ए-, एकत्र हो गई कि उन लोगों को भोजन करने की भी फुर्सत नहीं रही। यानी कि to that extent Jesus was busy, he didn't even find time to have his food. यानी कि इतना बिजी, इतना व्यस्त, उनके पास भोजन करने की भी फुर्सत नहीं थी। और जब देखा कि उनके साथ जुड़े हुए लोगों ने, उनके सगे संबंधियों ने देखा कि प्रभु इतना व्यस्त है, भोजन तक नहीं कर पा रहे हैं, इतना व्यस्त हैं, तो ईसा के संबंधियों ने यह सुना तो वे उनको बलपूर्वक ले जाने निकले। उन्होंने सोचा कि बलो ये इस प्रकार से इतना व्यस्त रहेगा, भोजन भी नहीं करेगा, इसलिए वो वहाँ से हटाना, हटाना चाहते थे उनके सगे संबंधी। इस प्रकार की बात आज के सुसमाचार में हम सुनते हैं, क्योंकि वह, क्योंकि कहा जाता था कि उन्हें अपने सुध बुध नहीं रह गई है। यानी कि अब वो इतना खो गए थे, इतना इमर्स हो चुके थे ईश्वर के कार्य में, प्रचार प्रसार के कार्य में, लोगों को चंगाई देने में इतना खो, खो गए थे, उनको किसी बात की सुध-बुध नहीं रह जाती थी। इस प्रकार का मानना था उनके सगे संबंधियों को, इसलिए वो प्रभु को ले जाना चाहते थे वहाँ से, यानी कि वो व्यस्त था। आज के दिन में इस एक ही बात को लेकर हम लोग मनन चिंतन करेंगे, प्रभु यीशु की व्यस्तता।
प्रभु यीशु मसीह की व्यस्तता। और ये व्यस्त शब्द को जब हम सुनते हैं आज के जनरेशन, आज का जनरेशन बहुत आसानी से समझ सकता है, क्योंकि आज के जनरेशन के चाहे छोटे बच्चों से पूछो, युवक युवतियों से पूछो, माता-पिता से पूछो या बड़ों से पूछो, हर कोई व्यक्ति व्यस्त है। कहाँ व्यस्त है मत पूछिए, सबको मालूम है। अधिकांश लोग व्यस्त होंगे अपने मोबाइल को लेके, नेट को लेके, इंटरनेट को लेके, फेसबुक को लेके, व्हाट्सएप को लेके। किसी के पास टाइम नहीं है किसी के लिए, किसी के पास किसी के लिए टाइम नहीं है। एक ज़माना था जब लोगों के पास घड़ियाँ नहीं हो, होती थी, लेकिन टाइम हुआ करता था। अब लोगों के पास घड़ियाँ हैं और घड़ियों को भी कोई कोई फ़ायदा नहीं आज के दिन में, क्योंकि सारा कुछ मोबाइल में है, इसलिए घड़ी का भी कोई महत्व नहीं है। अब सब कुछ सुविधा है, कहने का तात्पर्य है सारी सुविधाएँ हैं, लेकिन टाइम किसी के पास नहीं, क्योंकि सभी व्यस्त हैं, सभी व्यस्त हैं। और ये व्यस्त व्यस्त रहना इतना ज़्यादा बढ़ गया है, सारा सा, सारा कुछ अस्त व्यस्त हो चुका है, सारा कुछ अस्त व्यस्त हो चुका है। इसलिए आज के दिन में हम इस बात को बात पर मनन चिंतन करें, प्रभु यीशु मसीह की व्यस्तता को लेकर हम लोग मनन चिंतन करें। आज के दिन में हम लोग व्यस्त हैं किन बातों को लेकर? वही जिस बात से हो सकता हमें कोई लाभ नहीं हो सकता, थोड़ा बहुत लाभ होगा और उसी से इंसान खो जाता है, पढ़ाई करने वाला बच्चा तक खो जाता है। दुनिया भर की चीज़ें, प्रोग्राम हम देखते हैं, आखिर में हमको पता भी नहीं कि देखा क्या है, सुना क्या है, क्या हासिल किया, कुछ नहीं, कोई नतीजा तक नहीं पहुंचते। तो प्रभु हमें बताता है कि हम उन सभी बातों पर टाइम इन्वेस्ट करें जिससे हमारा आध्यात्मिक विकास हो, हमारी बुद्धि का विकास हो। ऐसी कोई बातों में हम अपना टाइम खर्च करें, क्योंकि टाइम बहुत ही कीमती है। प्रभु ने हम सबों को ये समय दिया है, उस समय का लेखा जोखा हमें देना है। यूँ ही व्यर्थ में, बेफालतू चीज़ों में, बेकार की चीज़ों में व्यस्त होने का मतलब क्या है? एक प्रकार का हम गुनाह करते हैं, अपराध करते हैं, पाप करते हैं, क्योंकि समय बहुत ही कीमती है। यह निश्चित है कि कोई समय के लिए हमें कोई कीमत अदा नहीं करना। प्रभु ने अपने महती दया से हम सबों को दिया है, इसलिए इस बात को समझना कि प्रभु ने मुझे आज का दिन दिया है, यह ज़िंदगी दी है, आज के दिन मैं प्रभु के प्रभु के योजना के अनुसार मैं जीवन व्यतीत करूं, इसको इसी हिसाब से खर्च करूं। यह समय मुझे दिया है बेकार से ख़त्म करने के लिए नहीं, इसको सदुपयोग करने के लिए दिया है। इसलिए वो व्यस्तता हमें देखनी पड़ेगी कहाँ पर कितने फ़ायदेमंद होगी मेरे लिए, या ये व्यस्तता मेरे साथ जुड़े हुए लोगों के लिए कितनी फ़ायदेमंद होगी। ये बहुत ही ध्यान देने की बात है। प्रभु यीशु मसीह की व्यस्तता भले उसको स्वयं के फायदे के नहीं थी, क्योंकि अपने आप में परिपूर्ण थे, लेकिन उनकी व्यस्तता लोगों को फायदेमंद थी, लोगों को आशीष देने वाली थी, लोगों को चंगाई देने वाली थी, लोगों को छुटकारा देने वाली थी। ये व्यस्तता थी, यानी कि प्रभु ने अपना टाइम को खर्च किया, स्पेंड किया दूसरों की भलाई के लिए, दूसरों की सेवा के लिए, दूसरों के हित के लिए, लोगों के जीवन में वो मुस्कुराहट, वो खुशियाँ, वो आनंद, वो शांति लाने के लिए प्रभु ने अपना समय को स्पेंड किया। तो आज के दिन में मैं अपना समय कैसे स्पेंड करता हूँ, कहाँ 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 मैं व्यस्त रहता हूँ, इस बात पर हम लोग विचार करें, रुकें, देखें और सीखें, रुकें, देखें और सीखें कि मैं कहीं गलत दिशा में तो दिशा में तो नहीं जा रहा हूँ, मैं टाइम को यूँ ही गलत तरीके से इस्तेमाल तो नहीं तो नहीं कर रहा हूँ। इस बात पर हम विचार करें, क्योंकि, क्योंकि हर एक पल ज़िंदगी का एक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण एक देन है ईश्वर का, ईश्वर ने हमें दिया है, इसका हमें लेखा जोखा देना पड़ेगा। इसलिए भाइयों बहनों, आज के दिन में जब हम लोग मनन चिंतन करते हैं प्रभु यीशु मसीह के व्यस्तता पर, हम देखें हम, हम कहाँ कहाँ व्यस्त हैं। अगर गलत जगह पर व्यस्त हैं, गलत जगह पर टाइम इन्वेस्ट करते हैं, गलत जगह टाइम स्पेंड करते हैं, हम सही करें, वहाँ पर सुधार लाएँ, परिवर्तन लाएँ, ताकि जो कुछ भी हम स्पेंड करेंगे, समय जहाँ भी स्पेंड करेंगे, जिस बात को लेकर स्पेंड करेंगे, वहाँ से ना केवल स्वयं के लिए बल्कि दूसरों के लिए आशीष का कारण बने, दूसरों के लिए प्रभु के अनुग्रह प्राप्त करने का एक माध्यम बने। इस प्रकार का काम करेंगे, अपने लिए और दूसरों के लिए हम आशीष बटोरने वाले काम करेंगे। तो आज के दिन में प्रभु को धन्यवाद दें प्रभु के वचनों के लिए और प्रभु के वचनों के अनुसार जीवन बिताने की शक्ति सामर्थ्य हम मांगें, ताकि हम समय को समझें, समय को सदुपयोग करें, समय को सही इस्तेमाल करते हुए अपने और दूसरों के जीवन के लिए आशीष का कारण बन सकें। वही प्रभु हमारी मदद करें, हमारी सहायता करें। आमीन।